नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है फिर से हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल सोनू टेक में मैं हूं सोनू फिंस और आज मैं बताऊंगा आप लोगो को कि मोटर की फिटिंग बात्रूम की फिटिंग और टैंक की पूरी फिटिंग दिखाऊंगा इस वीडियो में तो अगर आप हमरी चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दिजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तो वीडियो का नोटिक्रिकेशन आपको मिले और आप उसे देख भाए है त तो टैंक से बाद्धरों को सप्लाइ दे रहा है यह सवाइंच का निए तो अब सवाइंच से एक इंच किया हूं मैं व्हावझे प्रेश स्कोर्प्वें और स्वाइय ऐसी प्रेश प्लोर से पंद्रशों से कि आइट पे ठीक है तो प्रेशर मेंटेन करने के लिए मैं यह जो डिलेवरी पाइप है इसको इसका जो गेज है इसको मोटा लगाया हूँ सवा इंच लगाया है और सवा से यहां एक इंच लगाया हूँ में फूरा देख सकते हैं तो देखे यह मोटार का है यह टेंक का यहां ओपर बैंड लगाया हूँ और यह प्रिंस स्मार्ट फिट का पाइप है एचडी एर ग्यार क्लास वन का ठीक है दिखे यहां पे आ रहाए यह इधर यहां पर दिया हूँमे एक टैप लगाना है यहां पर देख सकते हैं और फिर एक वोबर मेंड यहां भी दिया हूँमें यहां भी पाइप के उपर पाइप Desde coupling डिख रहा है यह मोटर का ठीक है यह मोटर वाला पाइप है इक जका है ठीक है तो इसलिए पक चल़ रहा था तो यहां पर लोब में लगाया हूँ और जो यह वा समवरा टैंक थीक थीक है तो यहां मैं इक सर का पैंट बनाया हूँ तो यह जो टैंक करेंग कहा people है रहे जो है जो है इस तो और दो करस्तित्र है हउडब वाटर का ये जाड़नगा है सनद्रेट रखना है मिकसर इसमें जो रखेंगे तो तो इसमें जो साट मिक्सर होगा लांग मिक्सर होगा दोनों फिक्स होगा ठीक है और साथ से एगर कम रखेंगे छे या साड़ी छी रखते हैं तो सिर्फ उसमें उसमें क्या होगा सिर्फ छोटा मिक्सर ही फिक्स हो पाएगा लांग वाला मिक्सर नहीं हो पाएगा तो कम से क मिनमम क canyon MS Ac city of YouTube विए ख्रु जाय को कि प्रोडर से इसका माक्सिम मैक्सिमम 10 इंच दो भी छाट सावर का जो मैक्सिम्म मैं मैं 70 माइट हूँ को उन anno साड़ ज़ोता है और मेक्सिम्मम साड़े साल तक सकते हैं ठींच stations पानी जो होता है नाल में दिक्कत होता है और गर्मी में पानी Harvard को जाता है गर्म Chung रिजुरल है ठंडी में गर्म होगा और गर्मी में ठंडा होगा तो आप कोई जानते हैं इसलिए यहां पिदिया हूं में यह मोटर का पॉइंट हो गया यह हमारा हट वाटर हो यह पूल्ड है यह हाट है यह सारे इंसावर के लिए गया है इसका मेजरिंग अभी समझाता हूं मैं कितना डिस्टेंस होना चाहिए नाप के दिखाऊंगा मैं अब दीखे यह हाट वाटर है यहां से आ रहा है यह हाट वाटर हाट वाटर हो गया यहां पर यहां पर उल्टा हो गया है लेकिन कनेक्शन पाइप से उपर जब गीजर लगाएंगे तो वह क्रास हो जाएगा तो वह चलेगा वह सही है क्रास करके लगा देंगे इस तरह से यहां पर कनेक्ट हो जाएगा बट फैंस यहां उल्टा नहीं होना चाहिए है यहां जो hot water में होना चाहिए ठीक है ना की right when right time cold होना चाहिए रहा ठीक है यहां पे opposite है उलटा है एप अब चले गाई यह ठीक है और हो यह वाला है cold water वाला उन्वात है यही लगा के मैं दिया हूं और प्रेक्टि लगा कि यहां दिया हो इधा यहां रहा इधर इधर वासवासिन र में हैं तुकél एक सब्सक्राइब ए इडीस टल वासी सिन है याई लाइक है तो यहां प trabalh says लगेगा वास्मीस इंग कैसे लगता इसका वीडियो है चैनल पे बीजिट करके देख सकते हैं ठीक है तो अभ ये उदर से आ पिकला है यहां पे दिया नहीं गया है यहां लगाओंगा मैं आफ्टर, इसको बाहर से लगेगा तो उसको connect करने के लिए ये दिया हूं ठीक है और फिर यहां प्यारा देखे और फिर लाइनिंग का ध्यान रखना है लाइनिंग का भी से ध्यान रखना है आपको फिटिंग करने में आसानी रहती है ज्यादा घुमाना ही पड़ता है तो सारा एक इं कुलेंस तरह स्यारा तो एक यहां पे टैब दिया हूं मैं यहां पर नारा डॉटर का गाई यहां यहां पे मैं इंड कैप लगा के छोड़ा हूँ, यह टैंक का है, जो की किछन का सप्लाई है, अभी आगे लेके जाना है इसको, और यह मोटर का है, ठीक है, साथ में मोटर भी बनाया हूँ दिखे, यह मोटर है, मोटर का यह आउटपुट है, तो यहां पे दो बाल-बाल रखेंगे और इसको अंदर के कहीं पी ले जा सकते हैं पानी को ठीक है और अगर इधर जरूत नहीं हुआ तो इसको बंध करेंगे इस तरह से और इसको open करेंगे तो इसका बिसे ध्यान रखना है एक कंडिशन में दोनों बंद नहीं होना चाहिए तो मोटर जलेगा ये तुरंत जलेगा मोटर ठीक है तो एक को खुला रखना है चाहे इसको खुला रखें या इसको खुला रखें ठीक है दोनों को एक साथ बंद कर दें के तो ये मोटर जो जो कि ये देखिए हमारा हैंड पंप है हैंड पंप में ये कनेक्ट हुआ है अभी देख सकते हैं इधर ये दिह लगा है येलबो लगाया हमें कि लगा है तो चलिए फैसे में वह मिकसर वाला मिकसर का साइज मेजरिंग करके दिखा देता हूं पहल análम वीडियो को पूरा देखते रहिए ठीक फिस वीडियो को पूरा देखते रहे और आपको जिस ट्रॉप के वीडियो चाहिए कमिंट कीजीए कुषक्ष के जादर याधा कमेड़ायगा तो उस पर मैं वीडियो बना गुब अब foreign यह ज़िए गिजर का है चैकि यह मिक्सर का है कि यहां नोझार जर्भाल का आहीं यह यह जो सावर है सावर का जो पाइब है रेल सावर वाला यह थिर्वोर का है और यह 1 इंच का है ठीक है आर बाकी और वीडियो में आप आप लोगों देखा होगा पाइप भी पाउना करता है ठीक है पाउना वाला और यह सावर भी रहता है तो इसमें क्या होता है कि सावर तक पानी पहुंचते पहुंचते यहां प्रेसर लो हो जाता है प्रेसर थोड़ा कम हो जाता है ठीक है तो अभी इसमें प्रेसर बहुत अ अच्छा प्रिसार देगा तो मैं आप लोग को रिकमन करता हूं अगर यह पाउना से वायरिंग करते हैं ठीक है तो पाउना से यहाँ 15 mm का पाइप लगाएं ठीक है यह 20 mm का पाइप है पॉना वाला यहां पानी कमाता ठीक है लेकिन इस कंडिशन में क्या होगा यहां पर दिखे सवाइंच का पाइप है यहां से वन भाइप पॉना हुआ है इसलिए काफी अच्छा प्रेसर आएगा सावर में ठीक है और यह फैंस उपर जा रहा है ठीक है तो मैं कई वीडियो डागा हूं आपने देखा होगा उस वीडियो में कभी भी पॉइंट को जो है फैंस उपर से नीचे से उपर नहीं उठाना है बलकि जैसे दिख लिजी माल जो है इसलिए जो है